आधे ससुराल का भाड़ा। ये कहानी शुरू होती है वृंदा भवन से, जहाँ पार्वती अपने दो बेटे, बहू, पोते पोतियों के साथ रहती थी। वृंदा भवन एक बहुत ही खुशहाल घर था, जहाँ से आज तक कभी भी झगड़े की आवाज़ बाहर नहीं आई थी। सुबह सुबह पार्वती मंदिर से अपने घर लौट रही होती है, तभी कहीं से उड़ता हुआ एक ग्लास उसके पैर के पास आ गिरता है। घरों से कचरा फेंकते फेंकते ये लोग घर से बर्तन भी फेंकने लगे।
हवा से नहीं आया, विमला के घर से आया है। उधर देख।
तभी पार्वती की पड़ोसन विमला के घर की रसोई से एक पतीला बाहर आता है और फिर बहुओं की जोर जोर चिल्लाने की आवाजें आनी शुरू हो जाती हैं।
ये देखिए, ये तो आजकल के घरों का हाल है। क्या गृहस्थी चलाएंगी ये बहुएं, खुद ही कुत्ते बिल्लियों की तरह लड़ती रहती है। बेचारी विमला।
बहुत मुश्किल से पढ़ा लिखा कर इसने अपने बेटों को लायक बनाया था। बहुओं के परिवार वालों से एक रुपया तक नहीं लिया था शादी में, और अब देखो। पार्वती ये कह रही थी कि विमला की बहुएं लड़ती हुई मोहल्ले में आ जाती हैं। घर पर लड़ते तुम दोनों का मन नहीं भरा जो मोहल्ले में आकर लड़ने लग गई। आज मैं तुझे जिंदा नहीं छोड़ूंगी। और वहीं बेशर्मों की तरह विमला की दोनों बहुएं गिर गिर कर हाथापाई करने लगती हैं। अरे जान से मार दोगी क्या एक दूसरे को तुम दोनों?
धन्य भाग्य है पार्वती तेरे। एक बार कम पैसे में जीवन आदमी चला सकता है, पर शांति के बिना नहीं। पूरे मोहल्ले में एक तेरा घर है जहां आज भी कायदा कानून वैसे ही बरकरार है।
हाँ, भगवान की दया से अच्छी बहुएं आ गई। भगवान करे ऐसे ही उनका प्यार बना रहे। मुझे भगवान से और कुछ नहीं चाहिए। ये कहकर मुस्कुराती हुई पार्वती अपने घर जाती है, जहां दरवाजे पर दूध लिए अजित दूधवाला खड़ा था।
भाभी जी दूध।
आई। क्या अजित भैया, कल दूध एकदम पानी जैसा दिया था आपने। मुझे तो चल जाता है, मेरे बच्चे ऐसा दूध नहीं पीते। जेठ जी को खाटे दूध की आदत है, ध्यान रखा करिए। यही तो देखकर दिल को सुकून मिलता है बहू, जहां मोहल्ले में एक ही घर की दो बहुएं एक दूसरे की जान की दुश्मन बनी बैठी है, वहां किस तरह तू अपनी जेठानी के परिवार को अपना समझती है।
वैसे भाभी, आज एक पाव दूध कम है।
ये सुनते ही सीमा वहां आती है। कोई बात नहीं, कम है तो मुझे एक पाव कम दूध दे देना, पर तू पूरा दूध लेना नैना, तुझे दही भी तो जमानी है ना। तो कुछ इस तरह का नजारा था वृंदावन निवास का। अपने हिस्से में कम दूध लेकर सीमा रसोई में चली जाती है। ये नैना क्या समझती है कि मम्मी जी के सामने अच्छे बनने का ड्रामा करके घर का बड़ा हिस्सा वो ले लेगी। ऐसा मैं होने नहीं दूंगी। भागलपुर की हूं मैं, एक इंच भी मेरे हिस्से का जाने नहीं दूंगी, भले उसके लिए एक पाव दूध छोड़ना क्यों ना पड़े।
इधर रसोई में सीमा खुद से बात करके अपनी भड़ास निकाल रही थी, वहां नैना अपनी माँ से फोन पर बात कर अपनी चिढ़न निकाल रही थी। न जाने कब इस घर का बंटवारा होगा मम्मी। सबसे बड़ी कमी तो मेरे पति की है। जब भी लगता है कि बंटवारा हो सकता है, ये अपने भाई के नाम की माला जपना शुरू कर देते हैं। अगर यही अच्छा कमाते होते ना तो इस घर को छोड़कर मैं तो कब का जा चुकी होती। पर नहीं ना, इनका पेमेंट आप तो जानती हैं, जॉइंट फैमिली है, खर्चा तो मैनेज हो जाता है। इसी कारण बस चुप हूँ मम्मी। शाम के वक्त चाय पीते हुए हरी और पार्वती बातें कर रहे थे।
भगवान ने हीरे जैसे बेटे दिए, इतनी प्यारी प्यारी बहू दी। बस जरा पैसे भी ठीक ठाक होते तो फिर टेंशन ना रहती।
तभी अपने सास ससुर को इस बात पर बात करता देख नैना फौरन वहां कर बैठ जाती है। यही सही वक्त है, पापा जी के पास दो दो एफडी है, मैं भी जरा अपना गम सुना देती हूँ। इसी बहाने अगर एक भी एफडी तोड़ दी तो बीस लाख तो यूं आ जाएंगे। <laughs> बात तो सही कह रहे हैं पापा जी आप, कभी किसी का बुरा करना नहीं चाहा इन्होंने, पर देखिए ना, कमाई के नाम पर सत्रह हजार। अब सत्रह हजार में घर कहाँ चलता है? जो कुछ लाते हैं सारा माँ के हाथों में रख देते हैं। अब तो स्कूल का नया सेशन भी आने वाला है, बच्चों के एडमिशन फीस, स्कूल ड्रेस, पता नहीं सारा खर्चा कैसे मैनेज होगा। और उसी वक्त हाथ में राशन का थैला लिए सीमा बाजार से वापस लौटती है। हद कर दी इस नैना ने, एक मौका नहीं छोड़ती माँ बाबूजी को इम्प्रेस करने का। मैं बाहर क्या गई, देखो तो कैसे माँ बाबूजी की चापलूसी करने बैठ गई। ऐसे ही कहीं मेरी पीठ पीछे ये इनसे कुछ ले ना ले। <laughs> राशन कितना महंगा हो गया है मम्मी जी। एक तो बेचारे ये कितना कम कमाते हैं, आप तो जानती हैं। भगवान की कृपा से हमारे पास ये मकान है, वरना न जाने सब कैसे होता। इतनी तकलीफ हो रही है सबको तो कुछ तो करना ही पड़ेगा हरी जी। हम भी इनके माँ बाप हैं, हमारा भी कुछ फर्ज बनता है कि नहीं? हम तो ऊपर रहते हैं, नीचे का तल्ला तो पूरा खाली पड़ा है। मैं क्या सोच रही हूँ कि नीचे का हिस्सा किराए पर लगा देते हैं, तीस चालीस हजार तो उससे आ ही जाएंगे और घर का बजट भी संभल जाएगा। क्यों बहू? हाँ हाँ एकदम सही मम्मी जी। हाँ हाँ एकदम सही मम्मी जी। ये सुनते ही दोनों बहुएं खुशी के मारे एक दूसरे के गले लग जाती हैं। आखिरकार उनके हाथों में पैसे जाने वाले थे। रात को अपने समय से अनुज और नयन घर आते हैं। नैना और सीमा मिलकर सभी को खाना परोसती है और टेबल पर शुरू हो जाती है रेंट रखने की बातचीत।
ये बहुत सही फैसला किया मम्मी आपने। नीचे पांच कमरे खाली पड़े हैं, एक क्या दो दो परिवारों को रेंट लग सकता है नीचे।
लग ही सकता है, लगवाना हो तो तीन परिवार को भी दे सकते हैं। दो दो कमरे दो फैमिली को दे देंगे और एक सिंगल कमरा किसी बैचलर को दे देंगे। जितने ज़्यादा रेंटर उतना ज़्यादा पैसा।
तो अब इस चिंदी चोरी पर उतर आ रहे हैं लोग।
<laughs> इस तरह तो फिर दिक्कत है ना भैया। अब देखिए अभी तो हम सब साथ में रहते हैं, कोई कहीं भी रह लेता है, पर मेरा कमरा पड़ता है दाएं तरफ, यानी दाएं तरफ में घर के नीचे वाले हिस्से में जो दो कमरे आए वो तो मेरे हिस्से के हुए, और वैसे आप लोगों की तरफ तो तीन कमरे चले जाएंगे, तो ये तो गलत बात हुई ना। अ, मतलब ये तो गलत बात हुई ना। हाँ, भाड़ा आपको तीन कमरे का और हमें दो कमरे का, <laughs> ऐसा तो नहीं हो सकता।
हाँ, बस कर दी ना ओछी बात। अरे अभी तो हमने तीन कमरे दो कमरे वाली कोई बात कही नहीं, ये तो खुद तेरे दिमाग के फितूर है। बड़ी भाभी बड़ी भाभी करती रहती है, ये था तेरे मन में। अब तूने अपना असली रंग दिखाई दिया ना, तो कमरे अब तीन और दो करके ही बटेंगे।
ओ, तो सारा दिमाग आप ही लगा लेंगी सीमा जी।
तो तुझे क्यों आग लग रही है? तू भी लगा ले दिमाग, तू भी अपना एक एक कमरा अलग अलग बैचलर को दे दे। एक कमरे में तूने दिखा दिया, जा ऊपर में जो इतना बड़ा कमरा लेकर बैठी है ना, मैंने तो कभी नहीं बोला। कभी देखा है मेरे कमरे का हाल? किसी कबूतर खाने से भी छोटा दिखता है।
हाँ हाँ, जैसे मैंने आपको वो कमरा दिया था। मैं तो जब इस घर में आई थी आप उस घर कमरे को खुद ही लेकर बैठी थी। मुझे तो बचा कुचा कमरा दिया गया था, वो भी किसी तरह मेरे पापा ने तुड़वा कर कमरे की मरम्मत करवाई, वरना जैसी मेरे कमरे की हालत थी ना, मुझे तो लग रहा था कि शादी की पहली रात कहीं परलोक ना सिधार जाऊं मैं।
हाँ, रेंट आने की बात तो दूर है, अभी तो बस आइडिया रखा गया था कि पार्वती की आंखों के सामने उसकी हीरे जैसी बहुएं <laughs> लड़ना शुरू कर देती हैं।
ये तुम दोनों को क्या हो गया है? ये कैसी बातें कर रही हो तुम?
तब नैना को समझ में आता है, अरे वो तो अपनी सास के सामने झगड़ रही है।
घबरा गई, घबरा गई मम्मी जी, <laughs> घबरा गई। हम तो मजाक कर रहे थे, है ना सीमा भाभी?
हाँ मम्मी जी, कमरा किसी के भी हिस्से का हो क्या फर्क पड़ता है इन चीज़ों से, हमें तो कभी मतलब ही नहीं रहा है ना। घबरा कर नैना और सीमा अपने अपने कमरों में चली जाती है।
अभी सब कुछ मम्मी जी के सामने आ जाता और ज्यादा बुरी अगर मैं दिख जाती तो मेरे हिस्से में आता हुआ रेंट भी चला जाता। ना बाबा ना, अब मैं कुछ ना बोलूंगी।
कितनी तेज है नैना, मेरे मुंह से उसने बोली निकलवा ही दी। अब भी मम्मी जी के सामने बेकार में मैं बुरी बन जाती और हाथ आता हुआ रेंट भी चला जाता। अब मैं कुछ नहीं बोलूंगी, ना जी ना, मुझे नहीं बनना बुरा।
इतने दिनों से अपने मन में जलन लिए नैना और सीमा जो अच्छी बहू बनने का नाटक कर रही थी, वो कहीं ना कहीं बाहर आ जाता है। किसी तरह नैना उस वक्त तो सब कुछ संभाल लेती है, पर कहते हैं ना, अगर आप चिप्स के पैकेट फाड़े और एक पीस खाकर रह जाए, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। <laughs> अगली सुबह भी कुछ ऐसा ही होता है। रोज की तरह सीमा रसोई में काम कर रही होती है। फोन पर बात करती हुई नैना रसोई में आती है। मैंने तो भाभी को माँ समान माना था मम्मी जी, पर मुझे क्या पता था अपने मन में भाभी इतना कुछ लिए बैठी हैं। वो तो कल बस मैंने बात को किसी तरह संभाल लिया, वरना न जाने क्या होता। मुझे तो लगा था कि माँ जी को हार्ट अटैक ही ना आ जाए। ओह, तो तू अब मेरी चुगली माँ जी से कर रही है? तो ये भी सुन ले, माँ जी भाड़े के पैसों के बंटवारे की बात भी आपकी बेटी ने ही की थी। और यहाँ फिर से सीमा और नैना सब कुछ भूल भाल कर रेंटर्स को लेकर कलेश करना शुरू कर देती हैं। अपनी बहुओं की आवाज़ सुनकर पार्वती रसोई में जाती है। अरे बहू, ये क्या मजाक है, तुम दोनों बार बार लड़ने का ड्रामा क्यों कर रही हो? ड्रामा नहीं मम्मी जी, कोई ड्रामा नहीं कर रही यहाँ। ये लड़की खुद को मेरी देवरानी कहती है, पर कितनी जलन है इसके मन में। अब आप ही बताइए, अब तक हम जब घर में रह रहे थे तो इसके कमरे की तरफ का हिस्सा इसका हिस्सा था और मेरी तरफ का हिस्सा मेरा। तो आज जब किराएदार आने की बात आई तो सब कुछ हिस्से के हिसाब से ही होना चाहिए ना। अब मेरे तरफ तीन कमरे हैं तो तीन कमरों का भाड़ा मुझे मिलना चाहिए। अब इसमें पैसे का बंटवारा क्यों हो? मतलब हर तरफ से मैं ही घाटे में रहूं?
तो अब ये भी सुन लीजिए भाभी जी, अगर रेंटर्स आएंगे तो पानी भी इस्तेमाल करेंगे और पानी हमेशा नयन जी ही चढ़ाते हैं। आज तक जेठ जी ने घर के किसी काम में भी हाथ नहीं बटाया। ऊपर से भी हालत खराब थी और नीचे जाने की सीढ़ियाँ टूटी हुई थी, उसे भी ठीक मेरे पति ने करवाया। उस हिसाब से मेरा और ज्यादा हिस्सा बनता है।
अपनी बहू को कुत्ते बिल्लियों की तरह लड़ता देखकर पार्वती कुछ समझ ही नहीं पा रही थी। तभी इस लड़ाई के बीच में अनुज आकर कहता है,
मम्मी जी के जो पैसे बैंक में लगे हैं उसका इंटरेस्ट भी पीछे से नयन को मिलता था। तब तुम कहाँ थी नैना? और आज जब हमें फायदा होता दिखा तो कलेश करने आ गई।
क्या मम्मी जी, आप अपने पैसों का इंटरेस्ट नयन को दे रही थी? ये क्या बात हुई मम्मी जी? काम करें हम और फायदा मिले इसे, ये तो गलत बात है। तो इतने दिनों से अच्छे बने रहने का नाटक कर रहे थे तुम सब। पैसे की बात आते ही कैसे एक दूसरे के जान के दुश्मन बन गए तुम सब। और तुम सब में बस मेरा एक नयन ही अलग निकला। तभी नयन वहां आकर कहता है,
अब बात निकली है तो ये भी सुन लो फिर। कमाता हूँ मैं सत्ताईस हजार और पूरे सत्रह हजार मम्मी के हाथ में रखता हूँ। आप कितना देते हैं मम्मी को? बारह हजार?
तो ये कौन सा करोड़ों में कमाते हैं? चालीस हज़ार में होता ही क्या है आजकल? लीजिए पापा, ये देखिए, गरीबी का रोना रोने वाली आपकी बहू का पति चालीस हज़ार कमाता है और देता है बस बारह हज़ार। ये है इन लोगों का असली रूप।
मेरी कसम है तुम लोगों को, अगर आप किसी ने एक शब्द भी मुँह से निकाला तो।
अब क्या था, पैसे की बात आती ही सभी का रूप सामने आ जाता है। वृंदा निवास जो अब तक सबकी नज़रों में सबसे अच्छा परिवार था, अब लोग उसकी बातें बनाने लगे थे। हर वक्त अब वृंदा निवास से जोर जोर से चिल्लाने की ही आवाजें आती।
एक तेरा ही घर बाकी रहा था पार्वती, बस तेरे ही घर में सुख शांति थी। न जाने किसकी नजर लगी है तेरे घर को, जब देखो चिल्लाने की ही आवाजें आती रहती है। अरे जरा समझा अपनी बहू को।
बहू क्या, मेरे बेटे भी वैसे ही है। कभी मैंने सोचा नहीं था कि ये सब ऐसे निकलेंगे। इतना कुछ मन में भर रखा है सभी ने एक दूसरे के लिए, मुझे तो कुछ समझ में ही नहीं आ रहा। अचानक इन सबकी मति को हो क्या गया। विमला से मिलने के बाद पार्वती अपने घर आती है। उसे आए दस मिनट ही होते हैं कि तभी दरवाजे से अनुज आता है।
अपनी तरफ के कमरे के लिए मैंने दो किराएदार ढूंढ लिए मम्मी। एक हफ्ते में वो लोग हमारा कमरा देखने आएंगे और जल्द से जल्द मैं उन्हें नीचे का कमरा किराए पर दे दूंगा।
नीचे के कमरे में जाने के लिए आपको सबसे पहले बाहर का शटर खोलना पड़ेगा भैया। और शटर किसने लगवाया था? मैंने। पहले उसका हिसाब कर दीजिए, फिर अंदर ले जाइएगा अपने किराएदारों को, वरना ज्यादा दिमाग खराब हुआ मेरा तो शटर पर ही ताला लगा दूंगा। ये देखो, ये बोला सपूत। भाभी, नैना के हाथों का खाना तो मेरे गले से नीचे नहीं उतरता। आप मेरे लिए पूरियां बना दो, भाभी आप मेरे लिए पुलाव बना दो, भाभी आप मेरे लिए ये वो बना दो। मुझसे काम करवाते वक्त ये सब दिमाग में नहीं आया तेरे। नैना से रिश्ता लगवाने के लिए कम भाग दौड़ करवाई क्या तुमने? अब उसका भी हिसाब कर। शादी के पहले मेरा ही राशन खाता था तू, दे वो पैसे मुझे, फिर हटा लेना नीचे का शटर।
ओहो, ये देखो बड़ा भाभी भाभी करते थे ना तुम, देख लो गिना देना रोटी उन्होंने। और आप तो ऐसे बोल रही हैं भाभी जैसे बस आपने ही खाना बनाकर मेरे पति को खिलाया है। मैंने तो जेठ जी को कभी कुछ खिलाया ही नहीं। बिना बोले दो दो महीने आप मायके जाकर बैठ जाती थी, तो जेठ जी को खाना तो मैं ही डालती थी।
ठीक है, फिर बंटवारा होगा तो पूरे घर का होगा, एक एक चीज फिफ्टी फिफ्टी होगी। छत पर कपड़े सुखाने वाली पाइप मेरी है, घर पर लगा मोटर मेरा है।
अच्छा, तो फिर सब कुछ आधा आधा कर लेते हैं, बना देते हैं घर के बीच लकीर। पर याद रखिएगा भाभी जी, रसोई और बाथरूम दोनों ही मेरे हिस्से में आएंगे। नीचे तो आप मुझे दो कमरा देकर हटा देंगे, पर ऊपर बाथरूम और रसोई कैसे बनाएंगे?
खुश हो गई पार्वती, तुझे ही लगाना था ना नीचे का हिस्सा किराए पर, बना दिया बजट तूने। भगवान कभी कभी कुछ लोगों को कम ही सुविधाएं देते हैं क्योंकि वो ज्यादा के हकदार होते ही नहीं।
रात को सीमा पहले ही सब्जी बनाकर रसोई से निकल जाती है और उसके बाद रसोई में जाती है नैना और रोटियां बनाकर बाहर आती है। सभी खाने पर बैठ जाते हैं और सीमा सिर्फ अपने पति और अपने सास ससुर को सब्जी परोसती है। वैसा ही नैना करती है। अ, मुझे रोटी, मुझे सब्जी। जब तक आप इस बात का सोल्यूशन नहीं लाते कि नीचे के हिस्से का किराया किसे कितना मिलेगा, तब तक आप लोगों को ऐसे ही मैनेज करना पड़ेगा।
हे भगवान, तेरा शुक्र है कम से कम मेरी थाली में सब्जी और रोटी दोनों तो आए।
मैंने सभी के लिए दो दो रोटियां बना दी थी पापा जी। अब अगर ऊपर से और रोटी लगेगी तो वो सीमा भाभी बनाएंगी, क्योंकि उनका काम तो हल्का हो गया ना। एक बार सब्जी बना लो और बात खत्म। मुझे तो बार बार रोटियां बनानी पड़ती है ना।
बहुत हो गया तुम दोनों का, अब हम ये दो रोटियां ही खाकर सो जाएंगे। देख लिया मैंने ये सारा नाटक, अब इसका सॉल्यूशन तो मैं कल सुबह ही निकालूंगी।
अगली सुबह ठीक दस बजे सभी एक लाइन में हाथ में कॉपी और पेन लिए पार्वती के सामने खड़े हो जाती हैं।
सबसे पहली बात, तुम लोग ये बताओ कि किसने कह दिया कि नीचे का भाड़ा तुम दोनों बहुओं के हाथ आएगा? अरे भाई, किराया मैं लगा रही हूँ तो किराए का पैसा तो मैं ही रखूंगी।
क्या मम्मी जी, ये क्या कह रही हैं मम्मी जी? तो मैंने तो बेकार में ही नैना से लड़ाई कर ली।
हम्म, यहाँ सब कॉपी पेन लेकर आई हैं तो एक हिसाब और जोड़ लें। अभी से अनुज घर खर्च में पंद्रह हजार देगा और नयन आठ हजार। किसी को इस बदलाव से तकलीफ है तो वो मेरा घर छोड़कर जा सकता है। मेरी सारी की सारी एफडी घर में रह रहे मेरे दूसरे बच्चे को दी जाएगी। सभा बर्खास्त।
और इतनी लड़ाइयों के बाद वापस से वृंदा निवास की वही हालत हो जाती है।